दिल्ली ससटे यूपी के नोएडा से एक दर्दनाग घटना सामने आई है शराब के निशे में एक व्यक्ति कार का एसी चला कर उसके अंदर ही सो गया रात भर एसी चलने के कारण दम घुटने से उसकी मौत हो गई पुलिस ने उस शक्स की पहचान बरॉला निवासी सुन्दर पंडित के रूप में की है पुलिस ने घटना की सूचना मृतक के परिवार वालों को दी इस दोरान परिवार वालों ने किसी पर घटना को लेकर संदेह नहीं जाहिर किया है पुलिस ने सुमवार को बताया कि सुन्दर पंडित बरॉला गाउं के रहने वाले थे उनका सेक्टर 107 में एक और घर था जहां वो वीकेंड में आये थे उनके परिवार के सदस्यों ने पुलिस को बताया कि सुन्दर पंडित शराब के आदी थे वो अपनी कार के अंदर सोय हुए थे जिसे सनिवार की रात बेस्मेंट में पार्क किया गया था पुलिस के प्रवक्ता ने बताया है कि पंडित के भाई ने सुबह उन्हें कार में बेहोश पाया और तुरंत अस्पताल ले गए जहां डॉक्टरों ने उन्हें मरत घोशित कर दिया इस्थानी पुलिस स्टेशन के अधिकारियों के अनुसार परिवार की सदस्तियों ने ही शवका अंतिम संसकार किया आटो एक्सपर्ट की माने तो खड़ी कार में एसी चलाने से कार्बन मोनो ऑक्साइट पैदा होती है अगर हम खड़ी कार में एसी चलाएं तो थोड़ा सा शीशा खोल कर रखना चाहिए ताकि हवा का सर्कुलेशन बना रहे आपको बता दें कि चलती कार में हवा का सर्कुलेशन बन जाता है लेकिन खड़ी कार में ऐसा नहीं हो पाता इसलिए AC चलने के कारण खड़ी कार में धीरे-धीरे oxygen की मात्रा कम होने लगती है और carbon monoxide पढ़ने लगती है जिससे कार में बैठा व्यक्ति धीर धीरिये बेसुध होने लगता है और इस कारण से उसकी मौद भी हो सकती है